नमेशकार, स्वागत है आपका अपने प्रिवार हिम्रक्षक चैनल बर आशा करते हूँ कि आपसे भी लोग अच्छे होंगे तो आज का मॉक्टस पेपर है हिंदी ग्रमर के उपर जो स्टूडेंस HP पुलीस कॉंस्टेबल की त्यारी कर रहे हैं उनके लिए इस पेशल क्लास है और जो स्टूडेंस किसी अधर एक्जाम की त्यारी कर रहे हैं उनके लिए भी वीडियो इंपोर्टन रहने वाली है क्योंकि हिंदी ग्रमर की कोशन हर एक एक्जाम में बूच ही जाते हैं स्टूडेंट स्टार्ट करने से पहले आपको पता दूँ यदि आप जेल बॉर्डर की त्यारी कर रहे हैं और त्यारी के लिए मॉक्टेस पेपर लगाना चाहते हैं तो इस नंबर पे आपने मैसिस करना है आपको न्यू पैटर्न के साथ मॉक्टेस पेपर प्रवाइट कर दिये जाएंगे ठीके 7807802045 पे आपने मैसिस करना है तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट कोशन से नीचे दिए के विकल्पों में से तद्वब शब्द का चैन कीचिए तो तद्वब शब्द आपने बताना है ओप्शन को देखते हो यहाँ पा जो तद्वब शब्द है वह है आपका मुह ओप्शन नमबर बी जो है बिल्कुल करेक्ट है ठीके तद्वब और तद्वब और तद्वब के रिगार्डिंग एक्जाम में कोशन जो है पूछा ही जाता है ठीके तो अगर इसका आपसे पूछ लिए जाए कि तद्वद क्या है तो आपने याद रखना ह है कि तस्सम इसका होगा मुख ठीके तस्सम इसका होगा मुख नेक्स देखते हैं क्वशन नमबर तू निमन में से अलब प्रान वन कोन से है तो अलब प्रान वन कोन से है ओप्शन को देखते हैं यहाँ पर जो करेक्टन से है ओप्शन नमबर भी बिल्कुल करेक्ट है ठी की पहचान आपने कैसे करने हैं, यहां पर मैं कवर के लाइन लिख रही हूं, Kön, Khgha वď, A, ठीक है, हमेशा आपने पहचान रखने हैं कर पहले नंबर पे, दीसरे और साथ में ये लाइन भी आपने याद रखनी है यरलव ये भी किसमे आते हैं अलब प्रानवर्ण में आते हैं ठीके एक आरता है आपका इसके साथ महाप्रान ठीके दूसरा पाइंट जो है इसका महाप्रान तो महाप्रान में कुन से जो बज़िए आपके second और fourth ठीके ख और घ ये किस में आएंगे माहा प्रान में आएंगे इसके साथ आपने एक और line याद रखनी है श, श, स, ह ठीके ये भी किस में आते हैं हमेशा माहा प्रान में आते हैं जैसे उसमें मैंने आपको बताया है न कि ठीके वो अलब प्रान में वैसी ये line आपने याद रखनी है इसके साथ second और fourth के साथ आपने याद रखना है कि श, श, स, ह जो है माहा प्रान बन में आते हैं ठीके नेक्स कोशन देखते हैं थर्ड नमबर पर आनुपम का परियावाची शब्द है तो आनुपम का परियावाची शब्द कोन सा होगा इनमें से तो option नमबर जो है D बिल्कुल correct है ठीके अद्वित्य जो है क्या है अनुपम का परियावाची शब्द है ठीके इसके साथ आपने याद रखना है अनुपम का पर्यावचिक शब्द और क्या हो सकते है अनोखा ये भी क्या है पर्यावचिक शब्द है इसका ठीके यहाँ पर अद्वित्य दिये है अगर अद्वित्यत आता है तो वो भी इसका क्या है पर्यावचिक है ठीके ये कुछ important है ये भी आपने याद रख लेने है fourth question देखते है निधन का पर्यावाची है तो निधन का पर्यावाची क्या होगा तो यहाँ पर जो है option number भी बिल्कुल correct है ठीक है देहवसान जो है इसका पर्यावाची शब्द है देखे और क्या इसके पर्यावाची शब्द होगे तो मोत, मृत्यू, मरन, दिहाथ ये इसके सारे पर्यावाची शब्द है इसी के साथ आपने याद रखना है history में आपने ये शब्द पढ़ा होगा निर्वान, ठीक है काशी, वास ये भी आपने पढ़ा होगा है तो ये भी जो है इसके पर्यावाची शब्द है ठीक है, इंतकाल ये भी इसका पर्यावाची शब्द है इसके साथ आपने लर्न रखने है next, देखते है question number 5 मनुश्य को पर्मुख पेक्षी नहीं बनना चाहिए तो यहाँ पर आपको शब्द दिया गया है जो अंडरलाइन किया गया है ये क्या correct लिखा गया है सही लिखा गया है तो फिफ्द का यहाँ पर किस परकार से लिखा जाएगा पर्मुख पेक्षी तो फिफ्द का राइट अंसर होगा option number C जो है बिख्षी नहीं पर्मुखा पेक्षी इसका अर्थ क्या होता है दूसरों से अपेक्षा करने वाला जो मनुश्य है मनुश्य को दूसरों से पेक्षा करने वाला होना नहीं चाहिए ठीके तो इसका अर्थ आपने याद रखना है निक्स देखे question number 6 शुद शब्द चैन करे तो यहाँ पर भी आपने सही शब्द बताना है कि जो अधिवेशन है वो किस प्रकार से लिखा जाता है तो options को देखते हुए very easy question तो यहाँ पर जो है C option correct है अधिवेशन जो है इस प्रकार से लिखा जाता है 7 question देखते है निरधार में प्रियुक्त संदी है तो आपने प्रियुक्त संदी बतानी है इसमें क्या है निरधार में जो है option number C बिल्कुल correct है ठीके विसर्ग संदी है इसमें और इसका संदी विशेद किस प्रकार से होता है तो आपने याद रखना है नि यहाँ पर विसर्ग लगानी है ठीके और आधार यह इसका संदी विशेद है यदि exam में संदी विशेद पूछ लिया जाए तो इस प्रकार से इसका संदी विशेद है एट कोशन देखते है डिकजल का सही संदी विशेद है तो यहाँ पर इसका संदी विशेद बताना है एट का जो राइट अंसर है यहाँ पर ओप्शन नमबर डी बिल्कोर करेक्ट है ठीके डिकजमा अचर यदि इसकी आपसे पूछी जाए कि क्या है इसके संदी तो वियंजन संदी है क्या है वियंजन संदी ठीके नेक्स कोशन देखते है नाइन कोशन दनवान का विलोम शब्द है तो दनवान का विलोम शब्द क्या होगा यहाँ पर नाइन का जो राइट अंसर है option number A बिल्कुल correct है ठीक है अंकिंचन जो है इसका विलोम शब्द है next देखते है question number 10 उद्दत का विलोम शब्द है तो उद्दत का विलोम शब्द क्या होगा यहाँ पर जो 10 का right answer है option number B बिल्कुल correct है ठीक है यहाँ पर अगर विनित दिया होता वो भी इसका विलोम शब्द हो सकता ठीक है उद्दत का जो meaning होता है वो क्या होता है अभिमानी और सोम्य का होता है ठीक है यहाँ इसमें अभिमानी या फिर options में विनित दिया होता तो वो इसका विलोम शब्द होता नेक्स देखते है question number 11 विकारी शब्द कौन सा है तो विकारी शब्द कौन सा है इन उप्शन्स को देखते हुए यहाँ पा जो विकारी शब्द है option number D बिल्कुल correct है ठीक है लड़का जो है विकारी शब्द है प्रैल कोशन देखते हैं सुमित सो रहा है वाक्य में क्रिया का वेध है तो वाक्य में क्रिया का वेध है options को देखते हुए यह कौन सा correct है तो options जो है बिल्कुल यह जो है सही ठीक है अकर्मक है इसमें सुमित सो रहा है खा रहा है यह सारे के सारे किसमे आते हैं अकर्मक में आते हैं नेक्स्ट है आपका 13 अविकारी शब्द होता है तो अविकारी शब्द जो होता है वो क्या होता है तो options को देखते हूं यहाँ पर 13 का जो right answer है option number D बिल्कुल correct है ठीक है अब वे next देखते है question number 14 मदू जहर का गूट पी कर रह गई मुहावरे का अर्थ है जहाँ पर जहर का गूट पी का जो अर्थ होगा वो क्या होगा 14 का जो यहाँ पर correct answer होगा option number B बिल्कुल correct है ठीक है अपमान को चुप चाप से हैं लेना ठीक है यहाँ पर इसका अर्थ है next देखते है question number 15 tips लगाना का अर्थ है तो 15 का यहाँ पर मुहावरे का अर्थ क्या होगा तो 15 का B option जो है सिफारिश करना बिल्कुल correct answer है next 16 question देखते हैं किसी के प्रती उधारता एवं क्रिपा पूर्वग किया जाने वाला विहवार तो वाक्यांश के लिए एक शब्द दिया गया है तो 16 का जो यहाँ पर राइट answer होगा option number D बिल्कुल correct है ठीक है अनुग्रह जो है बिल्कुल सही उतर है next देखते हैं 17 question तो यहाँ पर भी आपको वाक्यांश के लिए एक शब्द दिया गया है तो यहाँ पर correct option है पदा वनती जो है बिल्कुल correct option है D option बिल्कुल सही है next देखते हैं question number 18 तुम यह काम मत करो तो इसमें क्या होगा आग्या वाचक होगा निशेद वाचक होगा प्रशन वाचक यहां विसमे वाचक होगा तो आपको पता है यहाँ पर मत यानि कि ना या मत की जब भी बात होगी तो option number कहां पर आएगा B जो है बिल्कुल correct है ठीक है निशेद वाचक पर है आपने टिक करना है next देखते है question number 19 शिशुंदर के सिर में चमेली का तेल का अर्थ है तो यहाँ पर इसका अर्थ क्या होगा 19 को जो right answer है option number D विल्कुल correct है ठीक है अयोग्य व्यक्ति को अच्छा पद मिलना यहाँ पर correct answer है next देखते हैं 20 question कोई इर्गार्ट तो कोई विर्गार्ट का अर्थ है तो यहाँ पर आपने इसका अर्थ बताना है 20 का जो अर्थ है this का B option correct है ठीक है ताल मेल ना होना next देखते हैं 21 question निमिनित में से किसी वृति या वेवार वेपार कहते हैं तो वृति यहां पर पार कहते हैं, किसी कहते हैं? Options को देखते हुए, यहां पर option number A जो है बिल्कुल correct है, ठीके? शब्ध शक्ति को कहते हैं, 22 question देखते हैं, शांत रश्का स्थाई भाव है, तो शांत रश्का जो स्थाई भाव है, वह क्या है? Options को देखते हुए, 22 का जो right answer होगा, निर्वेद जो है, बिल्कुल correct answer है, ठीके? D option बिल्कुल correct है, 23 question देखते हैं, चारो चर्णों में सामान मातराओं, यहां पर आएगा, ठीके? मातराओं, यहां आपने note कर लेना यहां पर, ठीके? मातराओं वाले शंद को क्या कहते हैं, तो चारो समान जो है, मातराओं वाले शंद को क्या कहते हैं, option बिल्कुल correct है, ठीके? हिंदी का प्रचलीत रूप है, तो वर्तमान में हिंदी का प्रचलीत जो रूप है, वो क्या है? option number C बिल्कुल correct है, ठीके? खड़ी बोली जो है, यहाँ पर correct answer है, निक्स देखते हैं, 26 question, सकार में उपसर्ग है, तो यहाँ पर उपसर्ग बताना है आपने, 26 का जो right answer है, सब, B option जो है, बिल्कुल correct है, ठीके? 27 question देखते हैं, अकरांत, तो इसमें आपने बताना है, कि pulling है, इसरी link है, या फिर दोनों है, तो यहाँ पर A option बिल्कुल correct है, ठीके? pulling में यहाँ आता है, next देखते हैं, question number 28, व्याकर्ण और वर्तने के द्रिश्य में, द्रिश्य से शुद्वाशा कहलाती है, तो व्याकर्ण और वर्तने के द्रिश्य से शुद्वाशा कहलाती है, options को देखते हैं, यहाँ पर 28 का जो right answer होगा, option number A बिल्कुल correct है, ठीके? अब आपका homebook देख लेते हैं, last में, निमिलत में से किस शब्द में करमधारे स्मास नहीं है? options को देख के आपने बताना है कि किस में करमधारे स्मास नहीं है, ठीक है? अश्टाध्याई में कौन सा स्मास है? तो options को देख लेजिए, दोनों के आपने मुझे comment section में answer करके बताना है, ठीक है? इसी के साथ ये वीडियो समाप्त होती है, यदि आपको वीडियो पसंद आई हो, please वीडियो को like करे, comment करें, और ज्यादा से ज्यादा share करें, मिलते हैं नेक्स वीडियो के साथ, धन्यमाद!